नमस्कार किसान साथियों, ये हमारा एक और प्लॉट अब अपने पीक पे है। ये भी Cucu3D Veraity हमारे लगी हुई है। इसमें देख लीजिए आप फ्रूट सेटिंग नीचे से ऊपर तक करीब 12 टन के लगभग इसने माल अपने को दे चुका है अभी तक। और फ्रूट ड्रॉप इसमें ना के बराबर आया है। एक्सीलेंट फ्रूट सेटिंग इसमें लगी हुई है, देख लीजिए आप। जो भी पौधा आप उठाओगे 4 से 5, 5 6 6 फ्रूट इसके ऊपर मैच्योर्ड है और बिल्कुल स्वस्थ प्लांट है, कोई डिजीज़ नहीं है इसके ऊपर। और हाई टेम्परेचर के अंदर जो परफॉर्मेंस Cucu3D की रही है वो मेरे पास और भी अन्य कंपनियों की सारी वैरायटियाँ लगी हुई है। ये देखिए आप बंच, किसी भी वैरायटी के अंदर वो परफॉर्मेंस अभी तक नहीं देखने को मिली है जो परफॉर्मेंस Cucu3D की रही है। एक्सीलेंट इसकी फ्रूट सेटिंग एक्सीलेंट है और होल्ड करने की कैपेसिटी बहुत शानदार इसकी कैपेसिटी है होल्ड करने की। मैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए रेगुलर इसके ऊपर फ्रूट्स है। इसका पत्ता देखिए बिल्कुल डार्क ब्लू लीफ की तरह इसका पत्ता है। हालांकि कंपनी ब्लू लीफ होने का दावा नहीं करती है, लेकिन फिर भी ये जो वैरायटी है और इसका फ्रूट साइज किसान के लिए एक बहुत बड़ी एडवांटेज भविष्य में लेके आएगा। जहां और कंपनियों का फ्रूट साइज चार साढ़े चार इंच तक समेट के रह जाता है, वहां इसका फ्रूट साइज जो है 6 इंच से ऊपर तक हो जाता है गर्मियों के सीज़न में, और वो भी मल्टी वेयरिंग, एक साथ ज़्यादा फ्रूट लेने के बाद भी उसका साइज बड़ा हो जाता है। ये देखिए मेरे हाथ में लेके बता देता हूँ मैं आपको कैसा शानदार इसका खीरा है, बिल्कुल चमकदार। और जो इंटरनोड स्पेस है, एक बार मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ। नीचे से देखिए, इसमें इंटरनोड स्पेस कहीं से भी ज़्यादा नहीं है। ये पूरा आप प्लांट देखिए, 4 उंगल अथवा उससे कम पूरा ऊपर तक इसका इंटरनोड स्पेस है। ये क्रॉप अब 19 अप्रैल को लगाई गई थी और 22 मई को इसमें फर्स्ट हार्वेस्टिंग हुई थी, और 22 मई से अभी तक ये।